हे गाइज, कैसे हो आप? I hope आप अच्छे ही होंगे। मैं हूं आपका भाई संजीत और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल jbk technical. आज हम बात करने वाले हैं instagram पे न्यू अकाउंट हम लोग किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप भी instagram पे न्यू अकाउंट आईडी बनाना चाहते हैं, अगर न्यू अकाउंट बनाना चाहते हैं तो आप लोग किस तरह से बना सकते हैं, आज मैं इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं और लाइव प्रोसेस बताने वाला हूं कि instagram न्यू आईडी हम लोग किस तरह से बना सकते हैं। तो सबसे पहले instagram पे न्यू आईडी बनाने के लिए आपको क्या कर लेना है, प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको instagram को सर्च कर लेना है, ठीक है। सर्च करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इंस्टॉल का ऑप्शन आता होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इंस्टॉल आपको कर लेना है। अगर आपके फ़ोन में पहले से ऑलरेडी इंस्टॉल पड़ा हुआ है तो यहाँ पे आपका अपडेट का ऑप्शन आएगा, आपको अपडेट कर लेना है। तो मुझे अपडेट भी नहीं करना है, यहाँ से मुझे बैक कर लेना है, ठीक है। बैक करने के बाद instagram account को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से प्रोसेस होगा। प्रोसेस के लिए आपको इंतज़ार कर लेना है थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे में प्रोफाइल दिखाई दे रहा है। अगर आपके instagram id पे अगर दो तीन आईडी बना हुआ है तो सबसे नीचे यहाँ पे प्रोफाइल का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद ऊपर में यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन आएगा, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके नीचे यहाँ पे सेटिंग सेटिंग के ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लॉक आउट का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे बता रहा है lock out of all device, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या कर लेना है, लॉक आउट कर देना है, अपने आईडी को यहाँ से लॉक आउट कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर आप अदर आईडी बनाना चाहते हैं, न्यू आईडी बनाना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे नीचे में आप लोग देख सकते हैं क्रिएट न्यू अकाउंट, ठीक है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मोबाइल नंबर पूछ रहा है, तो मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। मैं अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पे डाल देता हूँ। डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस तरह से प्रोसेस होगा, तब तक के लिए आपको वेट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कंफर्म कोड आएगा, तब तक के लिए कोड के लिए आपको वेट कर लेना है। जब तक हमारे इसमें ओटीपी नहीं आता है तब तक के लिए मैं वेट कर लेता हूँ, ठीक है। आपके फ़ोन में भी सिक्स डिजिट का ओटीपी आएगा, आपको वेट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा ओटीपी आ चुका है, ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देते हैं, ठीक है। ओटीपी फिल करने के बाद अगले प्रोसेस हम लोग चेक करते हैं इसमें क्या बता रहा है। तो सबसे पहले अपने ओटीपी को यहाँ पे फिल कर देना है, नाइन फोर Six eight one three. O T P fill करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं क्रिएट ये पासवर्ड, ठीक है। तो आपको एक पासवर्ड, सेफ पासवर्ड रखना पड़ेगा, जो पासवर्ड आपका याद रहे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपने पासवर्ड को फिल कर देता हूँ। यहाँ से हमारे आ, हमारा जो स्क्रीन है वो थोड़ा हाइट होगा, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे आपको प्रोसेस बता दूँगा कि आप लोग किस तरह से पासवर्ड यहाँ पे रख सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, एट द रेट को डालना है, एट द रेट, उसके बाद हैज, फिर आप अपना नाम आप ही कुछ डाल के इस तरह से अपने पासवर्ड को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। क्रिएट करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से प्रोसेस चलेगा, आपको थोड़ी देर के लिए फिर भी वेट कर लेना है। अगर हमारे इस यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों Like Share ज़रूर से ज़रूर कर देना और वीडियो के नीचे आपको एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर देना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं save your your login info, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, सेव कर लेना है, ठीक है। सेव करने के बाद यहाँ पे आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ पूछेगा आपसे। तो आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो मेरा जो डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको भी इसी तरह से डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सेट और कैंसिल का ऑप्शन आ रहा है, तो सेट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। वो इसके नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप आपका फुल नाम पूछेगा, ठीक है। आप किस नाम से आईडी बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पे मैं अपना नाम को फिल कर देता हूँ। यहाँ से मैं नाम फिल कर दिया हूँ। फिल करने के बाद नीचे में फिर से नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर अगला प्रोसेस आपका खुल के आएगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आपका जो यूज़र आईडी है उस यूज़र आईडी को यहाँ से क्रिएट कर लेना है, ठीक है। तो यूज़र आईडी यहाँ से मुझे रिमूव कर लेना है। रिमूव करने के बाद अगर आप अपने नाम के माध्यम से यूज़र आईडी बनाना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने नाम को डाल सकते हैं यूज़र आईडी के लिए। अगर आप वहाँ से जैसे कि ऑटोमेटिक आपका बन के आता है क्रिएट ये यूजर्स नेम, तो अगर वहाँ से आप रखना चाहते हैं तो नीचे में नेक्स्ट का बटन आ रहा है, नेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मुझे क्या कर लेना है, जो यूज़र आईडी है वो मैं खुद से रखूँगा, ठीक है।
यूज़र आईडी को मैं खुद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं अपने नाम से यूज़र आईडी को क्रिएट कर लिया हूँ। आपको भी इसी तरह से क्रिएट कर लेना है, जो कि अगर आपका यूज़र आईडी से किसी भी फ्रेंड अगर आपको सर्च कर रहा है तो आपका तुरंत आएगा, और अगर आपके फ्रेंड आप फ्रेंड को पता ही नहीं रहेगा इसका यूज़र आईडी क्या है तो आपका इंस्टा आईडी कभी सर्च में नहीं आ सकता है। तो यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, यूज़र आईडी आपको यूनिक चीज़ रखना है, ठीक है, यूनिक नाम को रखना है यूज़र आईडी। तो यहाँ पे यूज़र आईडी इस तरह से रखने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से प्रोसेस होगा। नीचे में यहाँ पे I agree का ऑप्शन बताएगा, I agree के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। I agree के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से प्रोसेस खुल के आएगा, ठीक है। I agree पे क्लिक करने के बाद तो यहाँ पे आपका इंस्टा आईडी जो है वो क्रिएट हो चुका है। अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ Like Share ज़रूर से ज़रूर कर दें। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।